के अंदर आपको 360 डिग्री का फीचर मिलता है, तो आप इस तरीके से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमा सकते हो। और remote control कार जितनी भी आती है उनमें आपको हमेशा बहुत ही ज्यादा ड्यूरेबिलिटी की प्रॉब्लम रहती है, इसलिए लोग बोलते हैं कि हमें कोई भी कार चाहिए तो हमें चाहिए die cast metal model में। अब उस वाले मॉडल में हमेशा आपको विदाउट रिमोट वाली कार मिलेंगी जो आती है कुछ इस तरीके की। अब आप एक इंटरेस्टिंग कार खरीद सकते हो जिसमें आपको रिमोट भी मिलेगा और वो कार होगी मेटल की, और उसके अंदर मिलेंगे आपको कुछ ऐसे यूनिक फीचर्स जो नॉर्मल किसी कार में नहीं आते हैं, और वो है ये वाली न्यू drifting moka car. अब इसके अंदर नया क्या है, व्हील्स को देखो बिल्कुल पास से, इसके अंदर 8 पहिए लगे हुए हैं और ये जो व्हील्स हैं ये यूनिक drifting व्हील्स हैं। इसके अंदर आपको ये जो ब्लैक कलर के ड्रम्स दिख रहे हैं, इनके थ्रू आप इस कार को 360 डिग्री ड्रिफ्ट करा सकते हो। और बढ़िया चीज ये है कि ये जो पूरी कार है ये सारी मेटल की बनी हुई है, तो इसलिए आपको ड्यूरेबिलिटी बहुत ही बढ़िया मिलती है। और एक अच्छी चीज ये है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, because यहाँ पर हम ऐसी ऐसी वीडियोस बनाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियोस देखना पसंद है तो आपके लिए ये वाला चैनल एकदम परफेक्ट। आज हम बात कर रहे हैं एक नई remote control drifting moka car की। काफी फेमस कार है, इस टाइम पर एकदम बढ़िया तरीके से ट्रेंड कर रही है। इस कार में मिलते हैं आपको drifting फीचर्स, और इस कार को अगर आप बिल्कुल क्लोजली देखोगे तो आपको बहुत ही बढ़िया तरीके का एक डिजाइन देखने को मिलेगा। ये एक रेसिंग कार का डिजाइन है जो बेसिकली एक मड कार की तरह होती है, और इसके अंदर आपको मिलता है एक जॉयस्टिक वाला रिमोट। इस रिमोट के थ्रू आप इस कार को चला सकते हो। और सबसे बढ़िया चीज देखो, इस रिमोट में आपको यहाँ पर आपको एक लेफ्ट राइट करने का फीचर मिल रहा होगा, बट ये कार नॉर्मली लेफ्ट राइट नहीं होती है। इसके अंदर आप इस कार को जब आप 360 डिग्री चलाओगे तब आप इसको लेफ्ट और राइट कर पाओगे। नहीं समझ में आया, मैं आपको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले तो देख लो, यहाँ से आप इस कार को ऑन और ऑफ कर सकते हो। जैसे ही ऑन करोगे तो इस कार में इस तरीके की लाइट्स ब्लिंक करेगी, it means car on हो गई है। इस कार में 3.7 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है जो कार के साथ आती है, और इसके साथ में चार्जर आता है जिसके थ्रू आप कार चार्ज कर सकते हो। अब देखो ये वाली जो कार है इसके अंदर आपको टर्न करने का बहुत ही यूनिक फीचर मिलता है। देखो अब इस रिमोट से मैं जब कार को चलाऊंगा तो देखो ये फ्रंट और बैक चल रही है। ओ तेरी, ये तो बहुत तेज चल रही है। ओके, मेरे ख्याल से शायद इसकी बैटरी फुल है, बहुत ही बढ़िया स्पीड से चल रही है। अभी तो एकदम बिल्कुल मक्खन चल रही है। पता नहीं मैं आपको कैमरे पे कैसे समझाऊं, बट जो चलाने वाला है उसको एक्चुअली में फील होगा, काफी मक्खन चलती है कार। अब बेसिकली इस कार के अंदर आपको 360 डिग्री का फीचर मिलता है, तो आप इस तरीके से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमा सकते हो। तो देखो इस कार को टर्न करने का एक बहुत ही यूनिक तरीका है। जो नॉर्मल कार्स होती है उसमें अगर आप ये लेफ्ट और राइट घुमाते हो, जो फ्रंट वाले व्हील्स होते हैं, जो ये वाले व्हील्स होते हैं, ये लेफ्ट और राइट टिल्ट करते हैं। अब देखो इसके अंदर क्या करना है आपको, जब भी कार को लेफ्ट और राइट करना है तो आपको पूरी कार को टर्न कराना पड़ेगा इस तरीके से। जैसे मैंने घुमाया, ये कार टर्न हो गई, और अब मैं इसको आगे और पीछे कर सकता हूँ। अगर आप चाहो तो इसको और घुमाना चाहते हो तो हल्का सा हिलाओगे, देखो ये लेफ्ट राइट टर्न हुआ।
तो यहाँ से मैं इसको फ्रंट और बैक चला सकता हूँ। अगर मुझे इसको राइट घुमाना है तो इस तरीके से घुमाया और इसको मैं फ्रंट और बैक कर सकता हूँ। बेसिकली जो भी इसमें टर्न करने का फीचर है वो कुछ इस तरीके का है। मेरे को हल्का हल्का लेफ्ट और राइट करना है, लेकिन पूरी कार लेफ्ट राइट होगी, सिर्फ जो व्हील्स होते हैं वो लेफ्ट राइट नहीं होंगे। तो ये इसका काफी यूनिक फीचर था जो कि मुझे काफी सही लगा। अब इस कार के अंदर because ये रबर ड्रम्स लगे हुए हैं, इसलिए इस कार को जब भी आप फ्लोर पे चलाओगे एकदम स्मूथ चलेगी। इनफैक्ट आप इसको किसी भी सरफेस पे चलाओगे काफी अच्छा परफॉर्म करेगी। अब जो इसके अंदर बैटरी है वो है 3.7 वोल्ट की, तो आपको सिर्फ 15 टू 16 मिनट्स का बैटरी बैकअप मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। Because ये जो कार है ये 4x4 है, तो इसके अंदर चारों व्हील्स एक साथ चलते हैं, इसलिए आपको मैक्सिमम 14 से 15 मिनट का बैटरी बैकअप मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। अब इस कार को चलाते हुए मेरे दिमाग में एक बात आई कि यार ऐसी बहुत सारी कार्स आती है जिनमें आपको ड्यूरेबिलिटी नहीं मिलती, इसमें आपको ड्यूरेबिलिटी बढ़िया मिल रही है, बट इसमें अगर एक स्मोक का फीचर और डाल देते तो ये एकदम परफेक्ट कार हो जाती, लिटरली सबको बहुत पसंद आती। ओवरऑल ये कार बहुत ही बढ़िया है। इस कार ने एक जगह डिसअपॉइंट की है, वो की है इस रिमोट ने। इस रिमोट की क्वालिटी मुझे उतनी खास नहीं लगी, उससे भी ज्यादा डिसअपॉइंट मैं इसलिए हुआ because ये रिमोट है 40 मेगाहर्ट्ज का, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था इसके अंदर 2.4 गीगाहर्ट्ज का रिमोट होगा। अब इस रिमोट से इस कार को आप मैक्सिमम 15 फीट तक चला सकते हो, जहां तक मैंने ट्राई की है, उससे ज्यादा नहीं चलती। ओवरऑल ये कार काफी बढ़िया है, मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई। मैं आपको बताना भूल गया, इस कार का जो वेट होगा वो होगा 300 टू 400 ग्राम्स, जो कि एक नॉर्मल कार के कंपैरिजन में काफी ज्यादा वेट है। आप इसे ऑनलाइन मेरे ख्याल से खरीद पाओगे 1900 से 2000 की रेंज में, because इस टाइम पे ये कहीं ऑफलाइन अवेलेबल नहीं है। My name is Hitesh and you guys are watching Playmaster. अगर आपको ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखना पसंद है तो पेज playmaster को भी फॉलो कर सकते हो। फेसबुक पे भी हमारा पेज है, यूट्यूब पे भी चैनल है, तो आप कहीं भी फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में न्यू कंटेंट के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.